जो कि Government of India की एक organization है मत जह हिन प्यारे दोस्तो Ministry of Commerce and Industry में दोस्तो बड़ी जबर्दस वेगेंसी आउट हुई है पक्की सरकारी नोगरी भी है और contractual basis भी है एक notification आउट वा है जिसमें दोनो टाइब की post की बात करी गई है दोस्तो post बहुत सारी है superintendent की post है senior assistant की post है यह जितने भी post है सारी आज इस वीडियो में compile कर लेंगे वीडियो को पूरा जरूर देखना पक्की सरकारी नोगरी भी है और contractual भी है इसलिए सब बाते करेंगे अपने चलों को like करो subscribe करो वीडियो को share कर देना तो basically दोस्तो national institute of design ministry of commerce and industry की अंतरगत vacancy आउट हुई है जो की government of India की mantra लिया है दोस्तो इसमें दोस्तो बात करते है कौन-कौन सी post निकली है 12 सरकार के अंतरगत आपकी posting हो रही है post की बात करें सबसे पहले जो government job है उसके बारे में बात करेंगे certificate course वागरा ऐसा कुछ निमा आ गया दोस्तो लेकिन जो desirable qualification है उसमें mention करी गई है कुछ चीज़े essential qualification में graduation है desirable में जो भी चीज़े वो आपके पास है तो भी ठीक है नहीं है तो भी ठीक है दोस्तो उसको ज़्यादा mind मत करना level 6 के अंतरगते ही बात नंबर से नंबर पर advertisement का लिंग में डिस्क्राइब दे दूँगा डिकली आप रीडाउट कर सकते हैं अगली पोस्ट भी senior resistant के सिंपल graduation माँआगा है किसी भी फिल से आपने graduation किया तो भी आप apply कर सकते हैं इसमें 34,000 रूपे salary मिलेगी एक और senior resistant की post assistant की post है उसमें graduation माँआगा है उसमें 30,000 से ले मिलेगी तो इसकी in-depth analysis करने के लिए advertisement एक पर आपको जरूर read out करना पड़ेगा क्योंकि आपको apply करना है कैसे कैसे apply करना है अब उसकी बात कर लेते हैं सबसे पहले बता दूँ आपको इसकी जो last data वो है 19 जुलाई 2021 apply करने के लिए क्या करना होगा आपको जैसे अगर आप किसी category से बिलोग करते हैं SC, ST, PWD या woman candidate है तो आपके लिए fees तो exempted है लेकिन अगर आप general या OBC से बिलोग करते हैं तो आपको 500 रुपे का एक demand draft बनवाना पड़ेगा जो की बनेगा National Institute of Design कुरू छेतर पेबल एट कुरू छेतर के नाम से इससे हमें दोस्तो ये पता चलता है कि जो आपकी posting होगी वो होगी हर्याना कुरू छेतर में क्योंकि जो National Institute of Design है वो कुरू छेतर में ही है अब अगली बात करते दोस्तों आपको apply कैसे करना है पहले आपको apply करना है दोस्तों ये application form का link में discussion दे दूँगा उसका print out निकालना उसके साथ अपने सारे supporting documents लगाने है और अगर आप female candidate है तो आपको अपना अधार card compulsory लगाना है नहीं तो आपका form जो है reject हो जाएगा दोस्तों वो सब documents आपको self-attest करके आपको send करने है इस address पे दोस्तों इस address पे पहुँच जाने चाहिए जैसे कि मैंने बताया आपको last date है इसकी 19 जुलाई 2021 से पहले पहले इसके लावब दोस्तों आपको कोई और question नहीं सुझाओ तो आपको comment section में लिए सकते हैं उसे बात कर सकते हैं thank you so much for watching my video